आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास टेन के political science के chapter6 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे। हमारे पास जो chapter6 है इसका नाम है राजनीतिक दल। यहाँ पर मैं आपको हर एक क्वेश्चन को बहुत ही सिंपल तरीके से समझाऊंगा। अगर आप एक बार हमारी इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हैं तो आप इन क्वेश्चंस को ज़िंदगी में कभी भी नहीं भूलेंगे। तो चलिए एक एक करके हम लोग सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि राजनीतिक दल, कि राजनीतिक दल आखिर में होता क्या है। तो हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है क्या है कि राजनीतिक दल का अर्थ, यानी राजनीतिक दल का मतलब क्या होता है। तो देखिए, राजनीतिक दल एक ऐसा संगठन है जो चुनाव के माध्यम से सत्ता प्राप्त करना अथवा सत्ता में भागीदारी करना चाहता है। बात समझ में आया? राजनीतिक दल हमारा क्या है, एक संगठन है और ये क्या करना चाहता है, चुनाव के माध्यम से या तो सत्ता प्राप्त करना चाहेगा या फिर सत्ता में भागीदारी करना चाहेगा। बात समझ में आया? देखिए क्या है, राजनीतिक दल एक बहुत बड़ा संगठन है। राजनीतिक दल क्या है, एक बहुत बड़ा संगठन है। यह बहुत बड़ा क्षेत्र में फैला हुआ होता है और यह बहुत बड़े क्षेत्रों में फैला हुआ होता है, इस बात को आप याद रखिएगा। आगे क्या है कि राजनीतिक दल का उद्देश्य बहुत बड़ा होता है और राजनीतिक दल का जो मकसद होता है, जो उद्देश्य होता है, ये बहुत ही बड़ा होता है। यह बहुत आगे तक के सोचते हैं और यह क्या होते हैं, बहुत आगे तक के सोचते हैं। चलिए आगे देखिए, आगे क्या है, राजनीतिक दल सरकार गठन होने के पहले और बाद दोनों स्थिति में अपना कार्य करते हैं। मतलब जब सरकार गठन होगा उससे पहले भी ये कार्य करते हैं और सरकार गठन होने के बाद भी ये अपना कार्य करते हैं। इसका मुख्य उद्देश्य सत्ता को प्राप्त करना होता है। इसका जो एक्चुअल में जो मकसद है, इसका जो उद्देश्य है क्या है, सत्ता को प्राप्त करना इसका उद्देश्य है। मैंने आपको सत्ता की साझेदारी भी बता दिया था कि सत्ता क्या होता है, सत्ता की साझेदारी क्या है, यानी हर चीज़ को मैंने आपको पार्ट वन में बता दिया है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो आप उसे भी देख लीजिए। चलिए आगे देखिए, राजनीतिक दल के उदाहरण जैसे कि बीजेपी, कांग्रेस इत्यादि, ये सब क्या है, हमारा राजनीतिक दल के उदाहरण है। ऐसे बहुत सारे और राजनीतिक दल है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे के क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो है ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या है, लोकतंत्र में राजनीतिक दलों की विभिन्न भूमिका की चर्चा करें। यानी जो राजनीतिक दल है इसका लोकतंत्र में क्या रोल है, क्या भूमिका है, इस बात को आपको बताना है। या फिर क्वेश्चन आपको कुछ इस प्रकार से पूछा जा सकता है कि राजनीतिक दल क्या होता है, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, जो जो डेफिनेशन बताया आप लिख दीजिएगा तो ही राजनीतिक दल होता है। लोकतंत्र में इसके कार्यों की विवेचना करें, क्या कार्य होगा, कार्य को अभी देखेंगे, लेकिन ये ऊपर वाला जो क्वेश्चन है इसको अभी हमने देख लिया। राजनीतिक दल का क्या मतलब होता है ये चीज तो अभी हमने देख लिया। सिर्फ और सिर्फ बात करेंगे इसके ऊपर कि लोकतंत्र में इसके क्या कार्य है और इसका हम लोग विवेचना करेंगे।
क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आ सकता है, राजनीतिक दल के क्या कार्य है, किन्हीं चार का उल्लेख करें। मतलब राजनीतिक दल का जो जो कार्य होगा, जो जो काम होगा उसको आपको लिखना है और यहाँ पर चार काम को यहाँ पर लिखने के लिए कहा गया है। खैर उससे मतलब नहीं है, जितने कार्यों को लिखा जाने के मतलब जितने कार्यों को यहाँ पर पूछेगा क्वेश्चन उतना ही हम लोग लिखेंगे, लेकिन चलिए हम लोग देखते हैं क्या है इसका काम। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से भी आ सकता है, अथवा देखिए कि लोकतंत्र में राजनीतिक दलों का महत्व समझाइए, ठीक है, या फिर लोकतंत्र में राजनीतिक दलों के किन्हीं तीन महत्वपूर्ण प्रकार्यों का वर्णन करें। देखिए कितने टाइप के क्वेश्चन आए यहाँ पर, आप देखिए, और इसका आंसर एक ही होने वाला है। चलिए आंसर को देखते हैं। जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि राजनीतिक दल क्या होता है, ये एक संगठन होता है और ये चुनाव के माध्यम से सत्ता को प्राप्त करना चाहता है या फिर सत्ता में भागीदारी करना चाहता है, जो कि मैंने अभी आपको बताया। चलिए देखते हैं कि लोकतंत्र में राजनीतिक दल का क्या-क्या कार्य है। तो देखिए, लोकतंत्र में राजनीतिक दलों के निम्नलिखित कार्य है। पहला काम देखते हैं कि राजनीतिक दल चुनाव लड़ते हैं। जो राजनीतिक दल होता है ये चुनाव लड़ते हैं और ये कोशिश करते हैं कि चुनाव में उनके उम्मीदवार की जीत हो। बात समझ में आ रहा है कि राजनीतिक दल चुनाव लड़ते हैं और उन लोग क्या कोशिश करते हैं कि जो उनका अपना उम्मीदवार है उसी का जीत हो, ये उन लोग कोशिश करते हैं। यह राजनीतिक दल देश में व्याप्त समस्याओं को जनता के सामने रखकर जनता में जागरूकता पैदा करते हैं। देश के अंदर जो भी समस्या है उन सभी समस्याओं को जनता के सामने रखते हैं और जनता को जागरूक करते हैं, जनता को बताते हैं कि देखो कि अभी हमारे देश में कौन-कौन से समस्याएं हैं। राजनीतिक दल देश के कानून निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। ये जो राजनीतिक दल है ये देश का जो कानून है इसके निर्माण में भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या है कि राजनीतिक दल मतदाताओं के समक्ष अपनी छवि अच्छी बनाने के लिए जनता की सुख सुविधा के लिए विभिन्न कार्य करते हैं। देखेंगे आप जब वोट सामने आता है तो उस टाइम जो भी राजनीतिक दल के जो भी पार्टी होते हैं लोगों को बहुत ही सुख सुविधा के चीज देते हैं ताकि उन्हें अच्छा वोट मिले। मतलब उनका जो इमेज है, उनका जो छवि है वो लोगों के समक्ष अच्छा एकदम बन के उभरे। इसलिए क्या करते हैं, लोगों को बहुत ही सुख सुविधा के सामान देते हैं। आप देखे होंगे जो भी राजनीतिक दल के जो भी मतलब लोग होते हैं उन लोग क्या करते हैं, मतलब जिस गांव में मतलब अस्पताल नहीं है वहाँ पे अस्पताल बना देते हैं, सड़क अच्छी नहीं है तो सड़क बना देते हैं, ठीक है, विद्यालय नहीं है तो वहाँ पर विद्यालय खोल के देते हैं, मतलब बहुत कुछ काम करते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर बताया गया है। राजनीतिक दल चुनाव लड़कर सरकार गठित करते हैं। ये जो राजनीतिक दल होते हैं ये चुनाव लड़ते हैं और अपने बहुमत से सरकार गठित करते हैं। चुनाव में हारने वाले दल विपक्ष की भूमिका अदा करते हैं। इस प्रकार वे सरकार पर अंकुश रखते हैं। देखिए, अब जैसे भी कोई भी यहाँ पर दल चुनाव लड़ेगा तो जाहिर सी बात है जितना भी दल चुनाव लड़े जीतेगा आपका एक ही दल। तो एक दल जीत रहा है, जो हार रहा है वह क्या हुआ, विपक्ष का पार्टी हो गया, ठीक है। जो जीत गया उसका तो सरकार गठित हुआ, और ये जो हार गया वो क्या होगा, विपक्ष का पार्टी होगा। ये क्या करता है, इस सरकार पर अंकुश रखता है कि ये जो सरकार है, ये जो जीत गया, ये जो सरकार है, ये कोई भी खराब काम ना करे, इस पर ये अंकुश रखता है। और ये अच्छी बात है कि अंकुश रखना भी चाहिए, नहीं तो जो सरकार वो क्या हो जाएगा, निरंकुश हो जाएगा और वो अपना मनमर्जी काम करना स्टार्ट कर देगा। तो ये था राजनीतिक दल के कार्य, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं और हमारा जो अगला क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। उत्तर को मैं आपको एकदम बहुत ही सिंपल तरीके से समझाऊंगा। देखिए क्वेश्चन क्या है, राजनीतिक दलों को कैसे सुधारा जा सकता है। आप देखे होंगे जो राजनीतिक दल होते हैं ना, एक्चुअल में जी जो पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स को कोई अच्छा नहीं बोलता है, बोलता है कि बहुत ही खराब चीज़ है, बहुत ही घटिया चीज़ है। तो ये जो राजनीतिक दल है, मतलब इनको किस प्रकार से सुधारा जा सकता है। बहुत सारे राजनीतिक दल मतलब अच्छे काम नहीं करते हैं, मतलब बेहतर ढंग से काम नहीं करते हैं, तो मतलब मतलब इसको किस प्रकार से सुधारा जाए ताकि ये अच्छे तरीके से काम करे। बस यही चीज़ आपको इस क्वेश्चन के माध्यम से पूछा जा रहा है, जो आपको आंसर के माध्यम से बताना है। अथवा देखिए क्वेश्चन आपसे कुछ इस प्रकार से पूछा जाएगा कि राजनीतिक दल अपना कामकाज बेहतर ढंग से करें, इसके लिए उन्हें मजबूत बनाने के लिए कुछ सुझाव दें। तो ये क्वेश्चन पूछा जाए या फिर ये क्वेश्चन पूछा जाए, आंसर आपको दोनों का एक ही देना है। या फिर देखिए क्या है कि राजनीतिक दलों को सुधारने के लिए कोई पांच उपाय समझाइए। मतलब राजनीतिक दल को हम लोग किस प्रकार से सुधारेंगे, इसके लिए हमें उपाय देना है। या फिर राजनीतिक दलों को सुधारने के लिए कोई पांच प्रभावी उपाय समझाइए। वही बात है कि आपको यहाँ पर उपाय देना है कि किस प्रकार से हम लोग राजनीतिक दल को सुधारेंगे। यहाँ पर मैं आपको जो आंसर बताऊंगा ना, बहुत ही सुंदर और बहुत ही सिंपल तरीके से बताऊंगा कि अगर आप एक बार पढ़ेंगे नहीं इसे तो आपका याद हो जाएगा। देखिए समझ में आए, समझ में आ जाएगा। राजनीतिक दल में जो भी सदस्य बने वो अपनी संपत्ति का ब्यौरा पार्टी और सरकार के समक्ष उपलब्ध कराएं। देखिए जैसे कि मान लीजिए अगर आप किसी भी राजनीतिक दल का सदस्य बनते हैं तो आपका जो भी संपत्ति है उसका पूरा एकदम डिटेल, पूरा ब्यौरा आपको पार्टी और सरकार के समक्ष उपलब्ध कराना है। मान के चलिए जैसे कि यहाँ पर लिखा है कि यदि सदस्य बनने के समय उपलब्ध नहीं कराते हैं फिर भी चलेगा, लेकिन पद प्राप्त के समय ब्यौरा उपलब्ध कराना चाहिए। बात समझ में आया कि मान के चलिए कि जब आप सदस्य बनते हैं उस टाइम अगर उपलब्ध नहीं भी कराते हैं तो चलेगा, लेकिन अगर आपको कोई पद मिल जाता है, किसी पद पर आप काम करते हैं, तो उस टाइम आपको जो भी आपका जो भी धन संपत्ति है उसका ब्यौरा आपको पार्टी और सरकार को देना चाहिए। ये बात यहाँ पर बताया गया है। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने उत्तर को लिखा है, बहुत मेहनत किया है। आप लोग वीडियो को एक बार जरूर देखें, अगर अच्छा लग रहा है तो एक बार लाइक जरूर कर दें। चलिए आगे बात करते हैं। देखिए क्या है, चुनाव प्रक्रिया में घर घर जाकर वोट मांगने की प्रथा बंद होनी चाहिए। देखते हैं क्या होता है कि जब भी कोई चुनाव होता है तो घर घर जाकर वोट मांगते हैं, तो ये प्रथा बंद होनी चाहिए। क्यों बंद होनी चाहिए? देखिए एक्चुअल में यहाँ पर क्या होता है कि घर घर जाकर हो सके तो पैसा खिलाकर, दारू पिलाकर, मुर्गा खिलाकर, ये सब मतलब चीज करके मतलब लोभ देकर वोट मांगा जाता है, तो ये सब बंद होना चाहिए। बस यही इसका मतलब कहने का उद्देश्य है। केवल टीवी से संदेश देने का कार्य किया जाना चाहिए। जो टीवी है ना, टीवी, बस आपको टीवी से केवल और केवल संदेश देना है कि जाइए आप लोग वोट देकर आइए, मतलब इस प्रकार से होना चाहिए। अगर ऐसा हुआ तो दारू, मुर्गा, पैसा, यह सब लोभ देकर वोट मांगना बंद हो जाएगा। एक्चुअल में तो यही होता है ना, घर घर जाकर वोट मांगने का अर्थ क्या होता है कि हम उसे पैसा खिला देंगे, दारू पिला देंगे, वो हमें वोट दे देगा, और वास्तव में ये भी तो हो ही रहा है। तो ये सब नहीं होना चाहिए, इस पॉइंट के आधार से हमें ये बताया गया है। चलिए आगे बात करते हैं, आगे के पॉइंट को देखते हैं कि किसी भी राजनीतिक दल में किसी अपराधी को सदस्य बनाने की पूर्णतः मनाही होनी चाहिए। देखिए कोई भी राजनीतिक दल है उसमें किसी भी अपराधी को सदस्य नहीं बनाना चाहिए। किसी भी राजनीतिक दल किसी व्यक्ति को तभी सदस्य बनाएं जब वो पुलिस वेरिफिकेशन करा कर लाएं। बात समझ में आया कि वह अपराधी है या नहीं है, अगर वह पुलिस वेरिफिकेशन करा कर लाता है तब आप उसे उस पार्टी का सदस्य बनाइए। धन या पद के लोभ में विभिन्न प्रतिनिधि दल बदल लेते हैं, अतः इस तरह की प्रक्रिया पर रोक लगाई जानी चाहिए। क्या होता है दल बदल, दल बदलू जिसको बोलते हैं। आज इस दल में आप देख रहे हैं, मतलब आज अगर बीजेपी के पार्टी में है तो कल ये कांग्रेस के पार्टी में घुस जाएगा, कल ये जेएमएम के पार्टी में घुस जाएगा, कल ये जेवीएम के पार्टी में घुस जाएगा। मतलब दल बदलू ये सब होते हैं, मतलब एक दल से दूसरे दल में जाते हैं और काहे जाते हैं, धन के चक्कर में या फिर किसी पद के चक्कर में, यानी धन के लोभ में जाते हैं या फिर पद के लोभ में जाते हैं। तो ये सब चीज़ बंद होना चाहिए, तभी कोई भी राजनीतिक दल एकदम अच्छे तरीके से और सही ढंग से काम करेगा। तो ये था इस पॉइंट का कहने का मतलब। आगे देखिए, राजनीतिक दल में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीट आरक्षित होनी चाहिए। देखिए महिलाओं के लिए भी एक तिहाई सीट मतलब रिजर्व्ड होना चाहिए, आरक्षित होना चाहिए। राजनीतिक दल का फंडिंग पूरी चेक करने के बाद ही आना चाहिए। मतलब राजनीतिक दल का जो भी फंडिंग आएगा, मतलब पूरा पूरी चेक होने के बाद ही वह फंडिंग राजनीतिक दल तक पहुंचना चाहिए। तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से इसके आंसर को लिखा है ताकि आप एक बार पढ़ें और आपका याद हो जाए। चलिए आगे देखते हैं, आगे के क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन क्या है कि आधुनिक लोकतंत्र राजनीतिक दलों के बिना क्यों नहीं चल सकता, वर्णन करें। मतलब ये जो हमारा आधुनिक लोकतंत्र है, ये जो मॉडर्न लोकतंत्र है, ये राजनीतिक दलों के बिना नहीं चल सकता है। तो क्यों नहीं चल सकता है? तो देखिए, राजनीतिक दलों के बिना लोकतंत्र का अस्तित्व नहीं हो सकता। मतलब ये जो राजनीतिक दल है, अगर राजनीतिक दल नहीं रहेगा तो लोकतंत्र का कोई भी अस्तित्व नहीं है। यदि हमारे पास राजनीतिक दल नहीं है, ऐसी स्थिति में चुनाव में हर उम्मीदवार निर्दलीय होगा। देखिए, अगर मान के चलिए कि हमारे पास राजनीतिक दल नहीं होगा तो जब चुनाव होगा ना, तो उस टाइम जितने भी कैंडिडेट, जितने भी उम्मीदवार होंगे, सारे के सारे उम्मीदवार, सारे के सारे कैंडिडेट निर्दलीय होंगे। और निर्दलीय होंगे तो क्या होगा, देखिए इससे क्या होगा कि कोई भी किसी भी बड़े नीतिगत बदलाव के बारे में कोई वादा नहीं कर पाएगा। सरकार का गठन तो होगा परंतु इसकी उपयोगिता अनिश्चित होगी। बात समझ में आया? मतलब कोई भी जो बड़ा बड़ा बदलाव का जो वादा होगा ये नहीं कर पाएगा। सरकार का तो गठन होगा लेकिन ये कोई काम का नहीं है, मतलब इसका कोई उपयोग मतलब निश्चित नहीं है, कोई फिक्स नहीं है। निर्वाचित प्रतिनिधि अपने निर्वाचन क्षेत्र के लिए जवाबदेह होंगे कि ये अपने इलाके में क्या करते हैं, लेकिन देश कैसे चलेगा इसके लिए कोई जिम्मेवार मतलब जिम्मेदार नहीं होगा। बात समझ में आ रहा है कि देखिए, जैसे कि मान लीजिए आपके इलाके से कोई कैंडिडेट खड़ा हुआ है तो वह तो उस निर्वाचन क्षेत्र से जो भी मतलब काम करेगा उसके लिए तो जवाबदेही होगा, लेकिन देश किस प्रकार से चलेगा इसके लिए कोई भी जिम्मेदार नहीं होगा। इसलिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो राजनीतिक दल है ना, यह मतलब लोकतंत्र का एकदम आत्मा का काम करता है। मतलब राजनीतिक दल नहीं रहेगा तो लोकतंत्र का कोई भी अस्तित्व नहीं है। तो यहाँ पर लिखा है कि अतः राजनीतिक दल आधुनिक लोकतंत्र की आत्मा है। जिस प्रकार बिना आत्मा के शरीर का कोई काम नहीं, उसी तरह बिना राजनीतिक दल के आधुनिक लोकतंत्र का कोई अस्तित्व नहीं। बात समझ में आया? तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर, बहुत ही सिंपल तरीके से लिखा है। अगर पसंद आ रहा है तो एक लाइक और एक सुंदर सा कमेंट लिखना ना भूलें। चलिए आगे बात करते हैं और आगे के क्वेश्चन को देखते हैं। ये जो क्वेश्चन है ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। क्या है कि राजनीतिक दलों के सामने क्या-क्या चुनौतियां हैं। तो देखिए राजनीतिक दलों के सामने क्या-क्या चुनौतियां हैं। तो राजनीतिक दलों के सामने विभिन्न चुनौतियां निम्नलिखित है। पहला देखिए, लोकतंत्र का अर्थ है कि कोई भी फैसला लेने से पहले कार्यकर्ताओं से परामर्श किया जाए, परंतु वास्तव में ऐसा कुछ नहीं होता। ऊपर के कुछ नेता ही सभी फैसले ले लेते हैं। इसलिए जब लोकतंत्र ठीक तरह से नहीं चलता है तो लोगों की नाराजगी राजनीतिक दलों पर ही होती है। बात समझ में आया? क्या होता है देखिए, लोकतंत्र का एक्चुअल में जो मीनिंग है क्या है कि मतलब कोई भी जो फैसला होगा, कोई भी काम करेंगे तो जो भी मतलब राजनीतिक दल में जो भी पार्टी के जो भी सदस्य है, जो भी कार्यकर्ता है, उनका विचार विमर्श होना चाहिए, उसका पूर्ण बहुमत होना चाहिए, तभी हम लोग उस काम को करेंगे। लेकिन वास्तव में ऐसा कुछ भी नहीं होता। एक्चुअल में क्या होता है कि जो बड़े-बड़े नेता है ना, वह खुद फैसले ले लेते हैं और उसको लागू कर देते हैं। और ये क्या होता है, जब ये फैसले मतलब लागू हो जाते हैं, जब लोगों को ये फैसला अच्छा नहीं लगता है तो इनका जो भी नाराज़गी होता है या किसके ऊपर उतार देते हैं, राजनीतिक दल के ऊपर उतार देते हैं। तो ये है राजनीतिक दल का एक चुनौती। चलिए आगे बात करते हैं, आगे की चुनौती को देखते हैं।
कुछ बड़े बड़े नेता ऊंचे ऊंचे पदों पर अपने परिवार के सदस्यों और नज़दीकी लोगों को ही आसीन कराते हैं। मतलब बड़े बड़े नेता सब क्या करते हैं, जो भी ऊंचा ऊंचा पोस्ट है, जो भी हाई पोस्ट है, तो उसमें क्या करते हैं, अपने परिवार के लोग या फिर किसी नज़दीकी रिश्तेदार को ही मतलब उस पर बैठाते हैं। अगर वो ये योग्य भी नहीं हो लेकिन उसे वह पद दिया जाता है। देखिए, अगर वह वह अगर वह उस पद के काबिल भी नहीं है, योग्य भी नहीं है, फिर भी उसे वह पद दिया जाता है। ऐसा करना अन्य सदस्यों के साथ अन्याय करना है, ठीक है। पार्टी की छवि को सार्वजनिक करा करने के प्रदर्शन के लिए प्रदर्शनों, बैठकों और भाषणों के आयोजन के लिए धन की आवश्यकता होती है। पार्टियां उन उम्मीदवारों का चयन करती है जो पार्टी के लिए धन जुटा सके, अपने पैसे से चुनाव जिता सके। तो ये भी एक चुनौती है। चलिए आगे बात करते हैं। देखिए, कभी-कभी पार्टियां आपराधिक छवि वाले उम्मीदवारों का भी चयन करती है, क्योंकि ऐसे उम्मीदवारों का चुनाव जीतने की संभावना ज़्यादा होती है। अभी अपराधी है, मतलब कुछ तो मतलब अपराध वाला काम करके ही तो जेल गया है, तो इससे क्या होते हैं, लोग डरते हैं और इसे वोट दे देते हैं। तो ये भी एक होता है, ये भी क्या है, राजनीतिक दल का एक चुनौती है। देखिए, तो बस यहीं तक हमारा लास्ट क्वेश्चन था। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो एक बार लाइक कर दें। और हमारा जो अगला लेक्चर होने वाला है, अगले लेक्चर में हम लोग चैप्टर सेवन को यानी political science के चैप्टर सेवन को देखेंगे, जिसका नाम है लोकतंत्र के परिणाम। और वहाँ पर मैं भी मैं आपको हर एक क्वेश्चन को बहुत ही सिंपल तरीके से बताऊंगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.